नमस्कार दोस्तों, आपकी उम्मीदों को पूरा करने के लिए आपके अपनी JEE CLASSES Meerut परिवार में मैं डॉक्टर अंकित भारद्वाज आपका स्वागत करता हूं। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं सभी अच्छे होंगे और आपकी स्टडी भी बहुत अच्छी चल रही होगी। बच्चों, यहां पर अगर हम बात करें तो हम चैप्टर नंबर फर्स्ट पढ़ रहे हैं applied Chemistry का, जो कि Polytechnic के रिगार्डिंग अगर मैं बात करूं तो यहां पर एक कोर सब्जेक्ट आप applied Chemistry पढ़ते हैं, उसमें फर्स्ट चैप्टर अपना चल रहा है एटॉमिक स्ट्रक्चर के नाम से। और एटॉमिक स्ट्रक्चर में अब तक हमने प्रीवियस लेक्चर्स में पाउली का अपवर्जन का नियम पढ़ लिया था लास्ट लेक्चर में, और आज हम पढ़ने जा रहे हैं आफ बाहू का सिद्धांत। ठीक है, तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं भाई। आप पेपर और पेन लेके बैठिएगा, साथ साथ मेरे साथ लिखते चलेंगे, प्रॉपर नोट्स बन जाएंगे और आसानी से सीख पाएंगे जी। नेक्स्ट हेडिंग है अपने पास आफ बाहू का सिद्धांत। आफ बाहू का सिद्धांत। तो आफ बाहू नाम के साइंटिस्ट ने क्या बताया? आफ बाहू नाम के साइंटिस्ट ने यह बताया, ठीक है, कि ये जो एनर्जी का क्रम है, मतलब जैसे आपको मैंने बेसिक्स ऑफ Chemistry में सिखाया one S two, two S two, two P three, मतलब इस तरीके का अरेंजमेंट। चलिए पहले बेसिक ऑफ Chemistry वाला हम एक अरेंजमेंट लिखते हैं, है ना। जैसे मैंने आपको सिखाया, सबसे पहले वन एस टू भरा जाएगा, then one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S two, three D ten and so on. इस तरीके का अरेंजमेंट मैंने आपको सिखाया था कि जब भी कभी आपको इलेक्ट्रॉन भरने हैं तो इस सीरियल में भरे जाएंगे। इस सीरियल में भरने का सिद्धांत हमें आफबाउ नाम के साइंटिस्ट ने सिखाया था। उन्होंने कहा था कि जो भी एनर्जी का क्रम होगा, ठीक है, मतलब अगर मैं यहां पर बात करूं वन एस टू की और टू एस टू की, तो ये जो एनर्जी का क्रम है ये कम एनर्जी से हाई एनर्जी की तरफ को बढ़ता हुआ क्रम में इन्होंने इलेक्ट्रॉन को भरने का क्रम समझाया है आपको। मतलब ये हुआ कि अगर मैं चाहूं कहूं कि भाई टू एस है एक साइड मेरे पास, एक साइड मेरे पास टू पी है, इसका मतलब ये हुआ एनर्जी के पॉइंट ऑफ व्यू से two P is greater than that of the two S, कि टू पी जो है उसको ज्यादा एनर्जी की नीड है then compare to the two S, इसलिए पहले टू एस भरा जाएगा, उसके बाद टू डी भरा जाएगा, ये आप सॉरी टू पी भरा जाएगा, ये बात ध्यान रखनी है। इसी तरीके से जैसे यहां लिखा है तो पहले थ्री पी भरा जाएगा क्योंकि उसके पास एनर्जी कम है, और अगर मैं फोर एस की बात करूं तो फोर एस के पास एनर्जी ज्यादा है तो वो बाद में भरा जाएगा। कंपेरेटिवली यहां बड़ा अच्छा सवाल आता है, ठीक है, इसके लिए हमने एक रूल भी पढ़ा था, अगर आप रिमाइंड कर रहे हो, that is N plus L का नियम, ठीक है, एन प्लस एल का नियम कि भाई फोर एस जो है और थ्री डी की बात की जाए तो फोर एस के बाद में थ्री डी को भरा जाता है क्योंकि एनर्जी जो है थ्री डी के लिए ज्यादा रिक्वायरमेंट होती है। इसके लिए हमने four S plus N plus L का रूल पढ़ा था। एन प्लस एल का रूल क्या था कि अगर हम एन की वैल्यू निकालें तो फोर एस के लिए अपने पास एन की वैल्यू आ गई दैट इज फोर, और अगर हम थ्री डी के लिए निकालें तो अपने पास आ गई एन प्लस एल की वैल्यू फाइव, और देखिए ये ग्रेटर है सो थ्री डी बाद में भरा जाएगा, फोर एस पहले भरा जाएगा। ऐसा क्रम आपको ध्यान रखना है। तो आउफबाउ का सिद्धांत आपको क्या बताता है कि इलेक्ट्रॉन का जो ऊर्जा का क्रम है उसके अनुसार इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन किया जाएगा या उनके ऑर्बिटल्स जो हैं, उनके जो कक्षक हैं उनको भरा जाएगा। यही आउफबाउ का सिद्धांत है। किसी परमाणु में इलेक्ट्रॉन, आप अगर डेफिनेशन लिखें तो किसी परमाणु में किसी परमाणु में किसी परमाणु में इलेक्ट्रॉन विभिन्न उपकोषों में उनकी ऊर्जा के विभिन्न उपकोषों में उनकी ऊर्जा के बढ़ते हुए क्रम में उनकी ऊर्जा के बढ़ते हुए क्रम में प्रवेश पाते हैं। यही आउफबाउ का सिद्धांत है। अर्थात कम एनर्जी वाला जो है उसको पहले भरा जाएगा और जिसको ज्यादा एनर्जी की रिक्वायरमेंट है, नीड है, उसको हमें बाद में भरना है। ठीक है, तो यहां आउफबाउ का सिद्धांत अपना यहां पर क्लियर हो गया। इससे आगे भी आप पढ़ सकते हैं, लेकिन तीस तक इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपके सफिशिएंट हैं, सो दैट्स वाई हमने आउफबाउ के सिद्धांत को इसी तरीके से भर सकते हैं। चलिए मैं कुछ इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपके साथ डील करता हूं। ठीक है, जैसे मैं अगर बात करूं कार्बन की, तो कार्बन का एटॉमिक नंबर सिक्स होता है, भरते हैं आउफबाउ के अनुसार, तो one S two, two s two, two p two, ठीक है, जितने भरने उतने भर दीजिए, मैंने पहले ही सिखाया हुआ है। मैंने कहा फास्फोरस भरते हैं, that is 15, तो अपने पास आया one s two, two s two, two p six, three s two, three P three, fifteen हो गए भाई, काउंट कर लीजिए, दो और दो चार और छह दस और दो बारह और तीन पंद्रह। ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, आगे बढ़ते हैं और कुछ अच्छा सा करते हैं। ठीक है, आ, ऐसा करते हैं 20 भरते हैं भाई कैल्शियम, है ना। चलिए फटाफट से जो भी बच्चे यहाँ पर मेरे साथ जुड़े हुए हैं फटाफट से कैल्शियम का भर के दिखाओ मेरे को, जल्दी से सोचिए क्या आंसर आना चाहिए। कैल्शियम का भरिए भाई, जल्दी से फटाफट से भरिए मेरे साथ और मुझे बताइए कि आप सही भर पा रहे हैं या नहीं भर पा रहे हैं। 20 भरने हैं बच्चों अपने पास, तो that is one s two, two s two, two p six, three s two, three p six, दो दो चार छः दस, दो बारह छः अट्ठारह और four s two, that is twenty. तो कैल्शियम की अगर हम बात करें तो कैल्शियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपके सामने ये आ गया। अब मैं एक अच्छा क्वेश्चन आपके साथ डील करता हूं, मैंने बेसिक्स ऑफ Chemistry में पढ़ाया था, है क्रोमियम, क्रोमियम का भरते हैं, कॉपर का भरते हैं। चलिए क्रोमियम का देखिए, chromium that is stand for the 24, और कॉपर की बात करें तो C U stand for the 29। Copper की बात करें तो again one s two, two s two, two p six, three s two, three p six, four s two, three d four. और इसी तरीके से अगर मैं कॉपर की बात करूं तो ऐसे भर दिया और लास्ट में भर दिया four s two, three d nine. तो बच्चों ध्यान देने वाली बात ये थी, इन दोनों क्वेश्चंस को आपको लगाना पड़ेगा स्टार, क्योंकि ये एक एक्सेप्शन है, ये एक अपवाद है, और अपवाद भी नहीं है। Half filled electron is more bet, half filled orbital is more stable than that of the, uh, full fill orbitals. मतलब अगर कोई ऑर्बिटल आधा भरा हुआ है तो वो ज्यादा स्टेबल होता है then compare to the full fill one. हम नेक्स्ट वाले में बात करेंगे अभी, ठीक है, हुंड के रूल में। तो यहां पर वो वाला रूल अपना लगा है, तो यहां पर एक आपको ध्यान देना है, क्रोमियम का जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो ये नहीं आएगा, फोर एस टू नहीं आएगा, यहां पर एक एस कम हो जाएगा और एक्सेप्शनली आप यहां पर याद करेंगे थ्री डी फाइव। इसी क्रम में अगर मैं और बात करूं तो यहां पर फिर फोर एस वन की जगह ये हो जाएगा आपका थ्री डी टेन। तो देखिए कॉपर और क्रोमियम के रेस्पेक्ट में कुछ इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन मैंने यहां पर आपके साथ डील किए हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, और अगर मैं और बात करूं बच्चों तो अगला क्वेश्चन यहां पर एक बात ये डिस्कस करना है कि अगर मैं कैटायंस और एनायंस के रेस्पेक्ट में बात करूं, मिटा दें भाई इसको, है ना, कैटायन और एनायन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कैसे भरा जाएगा, कैटायन का और एनायंस का, ठीक है। चलिए तो देखिए कैटायन और एनायन के लिए हमें कुछ भी ज्यादा एफर्ट लगाने की जरूरत नहीं है। ऐसा नहीं है कि कोई और दूसरे देश से आया हुआ सवाल है, होगा नहीं, सारे क्वेश्चन होंगे। और मेरे यूपी के जितने भी बच्चे मेरे साथ जुड़े हुए हैं या अदर फर्दर किसी स्टेट के बच्चे अपने साथ जुड़े हुए हैं, तो उनको बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है। जब तक अंकित सर हैं तब तक आपको applied Chemistry में तो बिल्कुल टेंशन लेनी नहीं। एक भी सवाल, द सिंगल वन क्वेश्चन आपके एग्जाम पेपर में ऐसा नहीं आएगा जो हम आपके साथ यहां पर डील नहीं करेंगे, ठीक है। तो सिर्फ आपको हमारे साथ जुड़े रहना है और जो जो चीजें मैं सिखाता जा रहा हूं उसको प्रॉपर सीखते जाना है। हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड आएंगे। मतलब अगर मैं यहां पर बात करूं तो जितने भी मार्क्स का आपका एग्जाम होगा उसमें पूरे बटे बड़े पूरे नंबर आएंगे। वो कहते हैं ना कि हंड्रेड बटे हंड्रेड या बटे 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 का मतलब इस इन द सेंस मतलब जितने नंबर का आपका एग्जाम है उतने नंबर के ही आपके मार्क्स आने हैं, ऐसा मेरा अनुमान है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहां अगर मैं बात करूं बच्चों तो बेसिकली अगर मैं नेक्स्ट स्टेप पे मूव करूं तो मैंने कहा कि भाई धन आयन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, धन आयन का, और एक साइड में कहता हूं ऋण आयन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। सबसे पहले यह बात का पता लगाना बहुत जरूरी बन गया कि ये धनायन किस चिड़िया का नाम है और ये ऋणायन कौन सा कुत्ता है, बिल्ली है, बंदर है, क्या है ये? नहीं, ये कोई एनिमल के नाम नहीं है। ये यहां पर एटम के रिगार्डिंग पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस को बोला गया है। मतलब अगर मैं यहां पर बात करूं तो these are the positive ion, these are the negative ion, और पॉजिटिव आयन को बोलते हैं कैटायन और नेगेटिव आयन को बोलते हैं एनायन। ठीक बात है, A N I O N. ठीक है, अब यहां पर किसी भी पॉजिटिव कैटायन या एनायन की बात करें, जैसे मैं आपसे स्पेसिफिकली बहुत आसान एग्जांपल के साथ डील करूंगा। अगर मैं यहां पर आपसे कहूं कैल्शियम, दोबारा से शुरू करते हैं। कैल्शियम, कैल्शियम का एटॉमिक नंबर बीस होता है। आपको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करना आता है, आपने भरना शुरू किया one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S two. ठीक है, ये आपका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है कैल्शियम का। अगर मैं आपसे कहूं कि भाई कैल्शियम प्लस प्लस आयन का आपको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करना है, मतलब कैल्शियम कैटायन या कैल्शियम के जो धनायन है उनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपको करना है, तो देखिए करना क्या होता है बच्चों। एक बात आपको ध्यान रखनी है, आपको अपोजिट डायरेक्शन में मूव करना है। मतलब अगर पॉजिटिव आयन कहेगा तो घटा देंगे इलेक्ट्रॉन को, और अगर नेगेटिव आयन कहेगा तो इलेक्ट्रॉन को बढ़ा देंगे। ऐसा प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन में सीख के आए थे मेरे चांद। ठीक है बच्चों, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन का जब अरेंजमेंट सिखा रहा था, ये बातें सिखा के आया हूं, ठीक है, उसी को अप्लाई करना है। अब हमने देखा कैल्शियम के पास दो प्लस चार्ज हैं, इसका मतलब इसका एटॉमिक नंबर तो बीस ही होगा, है ना। अगर मैं इसको डील करूं, इसको इधर डील करते हैं, अगर मैं इसके केस में बात करूं तो कैल्शियम में इसका Z कितना होगा भाई, ट्वेंटी होगा, इसका P कितना होगा भाई, ट्वेंटी होगा, इसका ई कितना होगा? तो ई अगर मैं बात करूं इलेक्ट्रॉन की, क्योंकि इसके पास दो प्लस चार्ज हैं तो यहां पर इसके जो इलेक्ट्रॉन है दो घट जाएंगे, प्लस के माइनस हो जाते हैं, माइनस के प्लस हो जाते हैं। दो प्लस चार्ज हैं तो दो इलेक्ट्रॉन यहां पर कम हो जाएंगे, और अगर दो इलेक्ट्रॉन कम हो गए तो इलेक्ट्रॉन बन गए 18। और हम यहां पर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कर रहे हैं, हम यहां पर इलेक्ट्रॉन को उनके ऊर्जा के अनुसार भरते चले जा रहे हैं। So that's why calcium plus plus ion में अब मुझे भरने हैं 18, तो अब मेरा आंसर क्या बनेगा, one S two, two S two, two P six, three S two, three P six. This is the correct one. तो ये आपका आंसर आ गया कैल्शियम आयन का, अगर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करना है। इसके साथ साथ अगर मैं एक नेगेटिव चार्ज पार्टिकल की और बात करूं, जैसे मैं आपसे कह दूं कि भाई एक काम करते हैं कि भाई आ, क्लोरीन का करके दिखाते हैं, और वो भी नेगेटिव आयन के रेस्पेक्ट में, ठीक है। तो क्लोरीन की बात करें तो सबसे पहले क्लोरीन का नॉर्मल क्लोरीन होता है 17, तो अपना भरना कैसा चाहिए, one S two, two S two, two P six, three S two, three P five, ये भर गया आपका 17 हो गए, दो और दो चार और छह दस और दो बारह और पांच सत्रह। अब मैं आपसे कहूं क्लोरीन नेगेटिव आयन का भरना है, सीएल नेगेटिव का, तो यहां पर देखिए एक माइनस चार्ज है, सो दैट्स वाई यहां पर इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे अपनी 18, एक बढ़ जाएगा इलेक्ट्रॉन, तो अपना इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा one S two, two S two, two P six, three S two, three P six. ये, ये देखिए सेम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है किसका, कैल्शियम प्लस प्लस आयन का, और सेम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है किसका, कैल्श क्लोरीन नेगेटिव आयन का। तो कई बार आपसे ये भी पूछ सकता है कि which of the following is the isoelectronic, इनमें से कौन सा सम इलेक्ट्रॉन वाला है। तो जिनके इलेक्ट्रॉन समान होते हैं उनको सम इलेक्ट्रॉनिक कहते हैं। आपको क्वेश्चन में दिख रहा है कि calcium plus plus ion, C A plus plus ion is just equivalent to calcium sorry chlorine negative ion, कि यहां पर कैल्शियम के जो धन आयन हैं वो क्लोरीन के ऋण आयन के बराबर होते हैं। दोनों में आपको 18-18 इलेक्ट्रॉन दिखाई दे रहे हैं। तो बिल्कुल भी पजल नहीं लेना है, ज्यादा कोई कॉम्प्लिकेटेड बात नहीं है, सिंपल बेसिक फंडा है अपना। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन वैसे ही करना है जैसे कि हम पहले वालों का करते आ रहे थे, सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रॉन का अरेंजमेंट चेंज मारना है। अगर पॉजिटिव आयन होगा तो इलेक्ट्रॉन आप घटा देंगे, अगर नेगेटिव आयन होगा तो पॉजिटिव आयन कर देंगे, मतलब उसके अंदर एक इलेक्ट्रॉन और जोड़ देंगे और फिर उसके अनुसार आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करेंगे। जल्दी से फटाफट इसको राइट डाउन कीजिए और हम आगे बढ़ते हैं एक और शानदार से मॉडल की तरफ, एक और शानदार से कॉन्सेप्ट की तरफ, जिसका नाम है हुंड का नियम। जल्दी से फटाफट इसको राइट डाउन कर लीजिए जी, स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाफट, बढ़िया सवाल बनते हैं। आप जो भी रेफरेंस बुक फॉलो करते हैं उस बुक से क्वेश्चंस लगाइए, जहां भी कहीं भी दिक्कत होती है आपको कुछ नहीं करना है, ज्यादा परेशान नहीं होना है, डायरेक्टली JECLASSES से संपर्क कीजिए, आपकी सारी समस्याओं का समाधान हमारे ऐप पर आपको मिल जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले कॉन्सेप्ट की तरफ। नेक्स्ट हेडिंग है अपने पास हुंड का नियम। ठीक है, हुंड्स रूल, हुंड, हुंड्स रूल या फिर हुंड का नियम। हुंड का नियम, हुंड का नियम या हुंड्स रूल की अगर मैं बात करूं बच्चों, तो देखिए हुंड रूल क्या कहता है। हुंड नाम के साइंटिस्ट ने इलेक्ट्रॉन को भरने का क्रम समझाया आपको कि एस ऑर्बिटल में कैसे भरा जाएगा, पी में कैसे, डी में कैसे। तो अगर मैं डेफिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं हुंड के नियम में, तो हुंड का नियम का मतलब यह हुआ कि अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉनों की संख्या जितनी मैक्सिमम होंगी वो उसको ज्यादा स्टेबिलिटी देगा। तो इसका मतलब यह हुआ कि किसी उपकोष में इलेक्ट्रॉन तब तक युग्मित नहीं होते। अगर मैं हुंड के नियम की बात करूं तो हुंड के नियम के अनुसार, हुंड के नियम के अनुसार, हुंड के नियम के अनुसार, दैट इज ए अनुसार किसी उपकोष में इलेक्ट्रॉन जब तक युग्मित नहीं होते, मतलब पेयर्ड नहीं होते, तब तक, जब तक कि अनपेयर्ड या अयुग्मित कोश ना भर गया हो। ठीक बात है भाई। हुंड के नियम के अनुसार ये कि किसी उपकोष में इलेक्ट्रॉन तब तक युग्मित नहीं होंगे जब तक कि अनपेयर्ड अयुग्मित जो कोश है, जो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है वो ना भर गए हों। इसका मतलब ये हुआ अगर अपने पास एक इलेक्ट्रॉन है, अगर अपने पास एक इलेक्ट्रॉन है तो हम कैसे भरेंगे, ऐसे भरेंगे भाई वन। अगर अपने पास दो इलेक्ट्रॉन है तो हम कैसे भरेंगे भाई, अपने पास भरेंगे वन, ठीक है, स्पेसिफिकली वन ऐसे भरेंगे। और फिर उसके बाद जैसे हमने पास पी ऑर्बिटल हम लेके चल रहे हैं तो फिर ऐसे भरेंगे। अगर अपने पास तीन इलेक्ट्रॉन हैं तो हम इस तरीके से क्रम को भरेंगे एक, दो और तीन। हम ऐसे नहीं भरेंगे, मतलब ये करेक्ट इंफॉर्मेशन है। और अगर कोई बच्चा इस तरीके से भरेगा एक दो तीन, तो ये गलत बात है। पहले हाफ फिल पूरा भरा जाएगा, फिर आपको कंप्लीट भरना पड़ेगा। तो ये अरेंजमेंट ठीक है। इसका मतलब ये हुआ, अगर मुझे पाँच इलेक्ट्रॉन भरने हैं और पी ऑर्बिटल मेरे पास है भाई, तो पी ऑर्बिटल में तीन है मेरे पास, तो one two three four five, ये अरेंजमेंट है। आप इसको ध्यान दीजिएगा, पहले हाफ फील्ड भरे जाएँगे, उसके बाद फुल फिल होगा, क्योंकि half fill electron is more stable than that of the full fill electron. तो यहां पर यह बात आपको ध्यान रखनी है। तो ये इस तरीके का जो नियम था वो हुंड नाम के साइंटिस्ट ने दिया। जैसे अगर मैं यहां पर बात करूं तो एक क्वेश्चन है कि भाई डी उपकोष है और डी उपकोष में मुझे पांच इलेक्ट्रॉन भरने हैं, तो कैसे भरे जाएंगे? तो डी उपकोष में पांच इलेक्ट्रॉन भरने का क्रम मैं आपको सिखा रहा हूं यहां पर, ठीक है, ये आपने लिख लिया होगा। डी उपकोष में पांच इलेक्ट्रॉन भरने का क्रम। तो देखिए कौन सा उपकोष है अपने पास, डी कोश है, डी आ, डी उपकोष, इसमें कितने इलेक्ट्रॉन भरने हैं, पांच इलेक्ट्रॉन भरने हैं। तो डी के अंदर पांच होते हैं ऑर्बिटल बी, तो वन टू थ्री फोर और ये फाइव, ये इस तरीके से। एक काम करते हैं, एक सही बनाते हैं, एक गलत बनाते हैं, एक और वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है। ये देखिए, अब पांच इलेक्ट्रॉन भरने हैं। ज्यादातर बच्चे क्या करेंगे, एक दो तीन चार पांच, this is the correct one, ये तरीका सही है, इस तरीके से भरे जाने हैं। कुछ भी ऐसा नहीं करना है, देखो ऐसे नहीं करना, कभी आप दो दो चार और एक पांच ऐसे भर दो, ठीक है। इसके लिए एक फंडा है अपने पास, इसके लिए एक फंडा ये है कि भैया देखो पांच आदमी हैं और पांच ही कमरे हैं, पांच आदमी है अपने पास और पांच ही कमरे हैं। अब करना क्या है, करना यह है कि सारे कमरों पर कब्जा करना है। और कब्जा करने के लिए क्या करें, एक एक कमरे में एक एक आदमी लौट जाओ, ठीक है, एक एक कमरे में एक एक आदमी को लिटा दीजिए, उसको सोने के लिए बोल दीजिए, सारे कमरों में कब्जा रहेगा, कोई भी चोरी होने के चांसेस नहीं है या मकान के ऊपर कब्जा नहीं होगा। अब इस वाले केस में क्या हो रहा है, अगर हम इस तरीके से भरते हैं तो दो ऑर्बिटल में तो चलो दो दो आदमी आगे, कब्जा मजबूत है, लेकिन यहां के दो ऑर्बिटल की अगर मैं बात करूं तो ये दोनों ब्लैंक रह गए, कोई और आएगा कब्जा कर लेगा, तो ये तो स्टेबल नहीं है भाई, ठीक है ना, ये स्टेबल नहीं है, यहां पर चोरी हो सकती है, यहां पर कब्जा हो सकता है। सो that's why मैंने आपसे कहा कि पहले हाफ फील्ड भरे जाएंगे, उसके बाद फुल फिल भरा जाएगा। इसी को हुंड का नियम कहते हैं, ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो बच्चों जल्दी से फटाफट से ये बात ध्यान दीजिए और इससे आगे की तरफ हमें आगे बढ़ना है। तो यहां पर अभी तक मैंने जो आपको सिखाया है वो ये सारी चीजें सिखा दी, ठीक है। अब इसके साथ साथ अगर मैं यहां पर बात करूं तो ये सारा कॉन्सेप्ट अगर आपको समझ आया तो हम इससे आगे की तरफ मूव करेंगे। अगले टॉपिक पे जाने से पहले, ठीक है, मैं आपको रिमाइंड करा दूं, मैं बता दूं आपको कि मैं थोड़ा सा स्किप करूंगा, है ना। स्किप इन द सेंस आप समझिएगा मेरी बात कि यहां पर हमने एक्चुअल में एटॉमिक स्ट्रक्चर के मॉडल्स के बारे में सारी बातें क्लियर कर ली। अब मैं आपको सबसे पहले, ठीक है, एक तो मुझे सिखानी है आपको आवर्त सारणी। आवर्त सारणी का मतलब यह हुआ कि पीरियोडिक टेबल क्या है और उसके कौन-कौन से प्रॉपर्टीज हैं, किस-किस तरीके से वो मैनेज करती है। फिर मेरे को सिखाना है आपको कौन-कौन से बॉन्ड बनते हैं, है ना, मतलब आयनिक बॉन्ड किसको बोलते हैं, कोवलेंट बॉन्ड किसे बोलते हैं, कोऑर्डिनेट बॉन्ड किसको बोलते हैं, है ना, आयनिक सहसंयोजक बंध, उप सहसंयोजक बंध, है ना, आयनिक बॉन्ड को तो आयनिक ही बोलते हैं, ठीक है। इस तरीके के कुछ कॉम्बिनेशन मुझे सिखाने हैं आपको, और साथ-साथ मुझे सिखाना है कि कोई ऑर्बिटल्स आपस में फ्यूज कर कर एक हाइब्रिडाइजेशन कैसे डेवलप करता है, कोई संकरण कैसे बना लेता है, ये बात हमें सिखानी। मैं आपको सबसे पहले क्या सिखाऊंगा, थोड़ा सा आ, सबका अपना अपना तरीका होता है, तो इसलिए मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूं। कभी आप ये सोचें कि अंकित सर ने टॉपिक छोड़ दिया, टॉपिक नहीं छोड़ा है, ठीक है, सबका अपना अपना कॉन्सेप्ट है, अलग अलग तरीके से सबको एक्सप्रेस करने का तरीका होता है। तो इस टॉपिक के बाद मैं सिखाऊंगा आपको डायरेक्टली हाइब्रिडाइजेशन। सबसे पहले मैं आपको हाइब्रिडाइजेशन मतलब संकरण सिखाऊंगा और संकरण को कनेक्ट करूंगा फिर इस सारे कॉन्सेप्ट के साथ कि भाई कोवलेंट बॉन्ड कैसे, कोऑर्डिनेट बॉन्ड कैसे और ये सारी चीजें। तो अगले लेक्चर में हम पढ़ेंगे संकरण, ठीक है। हाइब्रिडाइजेशन हमें पढ़ना है, पहले उसको निकालना सीखेंगे, फिर हम उसका स्पेसिफिकली शेप और ज्योमेट्री पे बात करेंगे, लोन पेयर्स पे बात करेंगे और टॉपिक को आगे मूव करेंगे, ठीक है। और जो ये topics आपका स्किप किया है मैंने, मतलब पीरियोडिक प्रॉपर्टीज, इसको मैं उसके बाद सिखाऊंगा। तो ऐसा मत सोचना कि आपकी रेफरेंस बुक में सर वो लिखा हुआ था, सर आपने वो छोड़ दिया, छोड़ा नहीं है, ध्यान देने वाली बात है। इसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक है वो हमें कौन सा पढ़ना है, हमको पढ़ना है भाई संकरण, ठीक है। हाइब्रिडाइजेशन जो है वो हम पढ़ेंगे इसके बाद वाला टॉपिक, उसके बाद आएंगे दोबारा लौट के किस पे, पीरियोडिक प्रॉपर्टीज पर, मतलब आवर्त सारणी किसको बोलते हैं और क्या-क्या चीजों का अरेंजमेंट है, वो सारी बातें हम यहां पर पढ़ेंगे। तो बच्चों आज की क्लास में इतना ही, और कल दोबारा से मुलाकात होगी एक बहुत बढ़िया शानदार सी क्लास के साथ, जिसमें हमें पढ़ना है संकरण। देखो मैं फिर आपको बता दूं, ये अगर संकरण के रेस्पेक्ट में बात करें तो संकरण इस चैप्टर का सबसे ज्यादा कॉन्सेप्चुअल और समझने वाला टॉपिक है।
जैसे मैंने आपको क्वांटम नंबर्स पे बात की थी, ऐसे ही संकरण भी बहुत इंपॉर्टेंट है और समझने वाला टॉपिक है। अगर आप उसको सिस्टमेटिकली तरीके से समझेंगे तो आगे का पूरा चैप्टर आपके लिए बहुत ईजियर हो जाने वाला है। और अब चैप्टर लगभग खत्म होने की कगार पे है, बस सिर्फ हमें यही सीखना है periodic properties, types of bond और हाइब्रिडाइजेशन। तीन टॉपिक बचते हैं मेजर मेजर, और फिर अपना चैप्टर कंप्लीट हो जाता है। मैंने पूरी कोशिश की है कि इस चैप्टर्स में जितने भी topics हमारे बन रहे हैं उन सभी topics को पूरा इलेबोरेट करूं आपसे, इसलिए अपने एक दो लेक्चर बढ़ गए होंगे। तो आपको बिल्कुल निराश नहीं होना, ये नहीं सोचना कि सर ने कितना ज़्यादा पढ़ा दिया, ज़्यादा लेक्चर ले लिए। बच्चों मैं इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि हंड्रेड और हंड्रेड की फाइट है अपनी, मतलब पूरे बटे पूरे नंबर चाहिए। कुछ बच्चों को जितना एब्जॉर्ब करना है उतना ले लीजिए। मैं चाहता हूं कि अगर कोई बच्चा मेरे से पढ़ रहा है तो उसे मैं पूरा दे पाऊं जितना भी मेरे पास ज्ञान है, ठीक है, क्योंकि ज्ञान तो देखो बढ़ता है बांटने से, और आप भी ऐसा ही कीजिए, मेरे से पढ़िए, बच्चों को पढ़ाइए और आगे बढ़ते चले जाइए। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ कि आपका उज्जवल भविष्य रहेगा, आज की क्लास को फाइनलाइज करते हैं। कल दोबारा मुलाकात होगी। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, गुड बाय।